हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? मैं हूं Firoz, welcome to Firoz electrical. इस video में आप लोगों को ये जो plate है, इन plate के बारे में बताऊंगा। दोस्तों, जब हम अलग से एलिमेंट लगाते हैं इसके ऊपर तो प्रॉपर तरीके से लग नहीं पाता। क्यों नहीं लग पाता आपको बताता हूँ। देखिए, जो कंपनी की आप प्रेस खोलोगे ना तो उसके अंदर ये देखो पंचिंग कर देते हैं कंपनी वाले। एलिमेंट लगाने के बाद में इन पत्तियों को पंच कर देते हैं, तो एक तो निकल तो जाता है हमारा पुराना एलिमेंट, लेकिन नया एलिमेंट हम प्रॉपर तरीके से उसके अंदर लगा नहीं पाते। अगर हम जुगाड़ से लगा भी देते हैं तो वो ज़्यादा दिन चलता नहीं है दोस्तों, मतलब एक महीने दो महीने चलता है और हमारा एलिमेंट ख़राब हो जाता है। तो इस video में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि किस तरीके से ये plate चेंज करते हैं और इनका wholesale price क्या है। देखिए दोस्तों, एक होता है कि अगर आपकी प्रेस पर इस तरीके से पंचिंग है तो आपको एलिमेंट चेंज करने से बेहतर है पूरी plate चेंज कर दो। लेकिन आपको जब plate चेंज करना है तो कुछ बातों का ध्यान रखना है। कैसे कि जैसे ये plate है, इसका wholesale price में सबसे पहले इसी plate के बता देता हूँ। ये फ़िलिप्स कंपनी की प्रेस में सूटेबल होती है, पीएचपी लिखा हुआ है, फ़िलिप्स कंपनी की प्रेस में सूटेबल होती है ये वाली plate. और इस plate का wholesale price है 120 से 130 रुपये की ये plate आपको मिल जाती है। अब बात आती है 120-30 रुपये की आप ख़रीद के लाओगे, मतलब कस्टमर को कम से कम 200-220 रुपये की लगा के दोगे सर्विस चार्ज के साथ में। तो प्रेस भी इतने की होनी चाहिए कि आप ये जब plate लगा रहे हो तो उसका कवर हो जाए, क्योंकि अगर प्रेस ही ढाई तीन सौ रुपये की होगी, आप दो सौ रुपये कस्टमर से इसके ले लोगे plate को लगाने के, तो कोई फ़ायदा नहीं है। फ़िलिप्स कंपनी की प्रेस है, उसमें ये सूटेबल होने वाली ये plate एलिमेंट की plate लगा देते हो तब आपका फ़ायदा होगा और कस्टमर का भी फ़ायदा होगा। प्रेस काफ़ी महंगी आती है, तो ये वाला जब आप plate लगा दोगे तो प्रेस भी सही हो जाएगी, काफ़ी लंबे टाइम तक चलेगी, क्योंकि ये एकदम कंपनी की plate है। ये देखिए, यहाँ से आप इसको पंच करा गया है एलिमेंट लगाने के बाद में। इस एलिमेंट की लाइफ बहुत ज़्यादा होती है, जल्दी ख़राब नहीं होगा। दोस्तों, ये वाला जो बेस है ये सिल्वर टोन की प्रेस में सूटेबल होता है। पीछे से ब्लैक है, आप देख सकते हो, एकदम फिनिशिंग एकदम फर्स्ट क्लास है। एलिमेंट लगा हुआ है, पहले एलिमेंट लगाया गया है, उसके बाद में इन पत्तियों पे पंच किया गया है, मतलब लाइफ एकदम ओरिजिनल जैसी रहेगी। अलग से आप लगाओगे अगर इसका एलिमेंट तो ज़्यादा नहीं, वैसे एलिमेंट ये 25 से 30 रुपये का आपको मिल जाता है, उसके बाद में आप लगा सकते हो, लेकिन इतनी लाइफ नहीं होती है। आप इस वाली जो प्रेस आती है, ये प्रेस आती है पाँच सौ छः सौ रुपये की दोस्तों, सात सौ रुपये की। तो आप चाहो तो ये plate लगा सकते हो, wholesale में आपको एक सौ बीस रुपये की मिलती है। अगर आप बेहतर तरीके से एलिमेंट का नॉलेज है आप लगाते हो तब एलिमेंट भी लगा दो, चल जाएगा, लेकिन उतनी लाइफ नहीं होती जो सच्चाई है दोस्तों, जितनी की ये plate आप लगाओगे, या फिर आपके पास पूरा पंचिंग का सिस्टम है एलिमेंट लगा के पंच करने का, तब आप लगाओ। और ये plate आपको दोस्तों एक सौ बीस रुपये में मिल जाती है। ये वाली भी 120 से 25 की 30 की जैसी plate की क्वालिटी है, वैसे सौ रुपये के नीचे नहीं मिलेगी और 130 से ऊपर नहीं मिलती, इसी बीच में अच्छी क्वालिटी मिल जाती है। ये देखिए, ये वाली plate देखिए दोस्तों, ये वाली दिखाता हूँ।
ये लाइट वेट जो प्रेस होती है, लाइट वेट का मतलब आप समझो जो हल्की वाली प्रेस होती हैं, जो 500-600 रुपये की आती है, ये दो दोनों हैं, ये वाली और ये वाली। देखिए इस पर एलजी लिखा हुआ है, लेकिन ये उसमें सूटेबल होती है लाइट वेट और ये और ये भी लाइट वेट, ये दोनों जो हैं ये थोड़ी आपको सस्ती मिल जाती हैं। इनकी प्रेस ही आपको 400-500 रुपये की मिल जाती है इन वाले एलिमेंट की। तो ये वाला जो बेस है ये वाला आपको नब्बे रुपये का मिल जाता है दोस्तों। और ये वाला दोस्तों जो बेस है ये वाला, ये बेस आपको पंचानबे सौ रुपये का मिल जाता है। फिर आप अपने हिसाब से कस्टमर को लगा सकते हो। अब बात करते हैं हम इस वाले की, ये बजाज कंपनी में सूटेबल होता है। देखिए कितनी अच्छी तरीके से एलिमेंट को लगाया गया है दोस्तों। ये वाला प्लेट आपको मिल जाता है होलसेल में 120 से 130 रुपये का, फिर आप अपने हिसाब से लगा सकते हो। ये वाला भी बजाज कंपनी में सूटेबल होता है दोस्तों। और ये वाला देखिए, ये Bajaj J X seven model है। देखिए पूरा एकदम कंपनी जैसा ही सब कुछ लिखा हुआ है, आप देख सकते हो। ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है बजाज 750 वाट का पूरा ये प्लेट है। और ये वाला प्लेट दोस्तों आपको मिल जाता है अगर आप होलसेल में ख़रीदते हो। अगर आप होलसेल में ख़रीदते हो तो 120 से 130 रुपये का मिल जाता है। फिर आप अपने हिसाब से इस प्लेट को भी लगा सकते हो। अब हमारे पास में आता है ये वाला प्लेट। देखिए दोस्तों मॉडल देख लो आप एक बार, इसमें एल टाइप में ये वाला एलिमेंट लगा हुआ है। और ये वाला जो है ये भी बजाज के एक मॉडल में और ऊषा में, दो में सूटेबल होता है। कई में आता है वैसे, लेकिन जो ये चलता है बजाज और ऊषा के ऊपर चलता है कि इनमें ज़्यादा सूटेबल होता है। और ये वाले पे देखिए कितनी सही तरीके से एलिमेंट को एकदम मतलब लग रहा है कि एकदम कंपनी जैसा लगाया गया। आप ठोकते हो एलिमेंट ख़राब हो जाता है, फट जाता है, इसमें ऐसा कुछ नहीं है। बहुत ही सही तरीके से इसके एलिमेंट को लगाया गया है। और ये प्लेटें जो है दोस्तों, ये प्लेट आपको मिल जाती है सौ से एक सौ बीस रुपये की। फिर आप अपने हिसाब से कस्टमर को इसे भी लगा सकते हो। कहने का मतलब ये है, आप ये ना समझो मैं ये दिखा रहा हूँ आप तो आप यही लगाओ, एलिमेंट ना लगाओ। अगर आपको एलिमेंट लगाने में प्रॉब्लम है या फिर आपका ये बैक साइड बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया है ये हिस्सा और एलिमेंट भी बार बार फट जाता है, ख़राब हो जाता है, तब आप चेंज करो, वरना इतना पैसा इतने की प्रेस नहीं होगी जितना पैसा आप इसमें लगा दोगे तो कोई फ़ायदा नहीं है। अगर 400-500 की प्रेस है तो 200 रुपये की प्लेट लगाने से अच्छा भैया प्रेस को फेंक दो और नई प्रेस ले लो, यही बेहतर है, यही सलाह दूँगा मैं। हाँ, अगर 800-900 की प्रेस है और 200-250 रुपये में रिपेयर हो रही है और चीज़ क्वालिटी भी अच्छी लग रही है तो आप लगाओ, वो अलग चीज़ है। लेकिन कोई टेक्नीशियन है, मानो 200 की प्लेट, 120 की मैंने आपको प्लेट बता दी, 120 से 30 की, लेकिन वो आपको बताता है 200-250 की प्लेट है, उसके बाद में सौ डेढ़ सौ रुपये, मतलब तीन चार सौ रुपये बताता है लगाने के लिए, मत लगवाना दोस्तों। या फिर आप अगर लगाते हो तो इतना पैसा मत लेना, कस्टमर को यही सलाह देना कि भाई आप नई प्रेस ले लो, उसमें बेहतर है। तो ये जो प्लेट है इनके बारे में आपको पूरी जानकारी मैंने दे दी है। आप बताएं दोस्तों आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी। अगर आपको इस वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल firoz electrical को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। मिलता हूँ अगली video में अगले टॉपिक के साथ में।